गुड मॉर्णिंग दोस्तों मैं हूँ आप सभी का दोस्त हैपी राइडर का जानन पाटील आप सभी में विराजिर अंतरात्म को मेरा सप्रेम नमस्कार दोस्तों आज हमें स्पेशल जगपे जाना है वो है महालक्ष्मी माता का मंदीर जी हाँ हेदवडे गाउ जो विरार से थोड़ा आगे है गुजरात हाईवे पर फिरे गाउ की जो लक्ष्मी माता मंदीर है वो लक्ष्मी माता मंदीर का वैसिती है कि केवल शुक्रवार को ही खुला रहता है और नवरात्री में नव दिवस खुला रहता है तो आज शुक्रवार है तो हम जाएंगे महालक्ष्मी मंदीर हेदवडे काओ हमारे जर्णी अभी स्टार्ट हो चुकी है तीसीज मिरा भाहिंदर रो यह है काशिमिरा जंक्षन हमेशा की तरह यहां भारी भीड रहती है भारी भीड है क्योंकि स्टावेरिका टाइम है सब लोग अपने नोकरी पेशा पर जाने के लिए तयार है यह कुछ ग्रूप है लेवर ग्रूप डेली वीजेश पर यह भाहिं लोग काम करते हैं खुछ भी कॉंट्रेक्टर को इनका मैन पावर चाहिए तो यहां से इनको लेकी जाते हैं फाउंटन होटेल जंक्षन पर यह जो ब्रीज बन गया है यह बहुत ही रहात बरा अरी ब्रीज है क्योंकि नीचे जंक्षन पर काफी ट्राफिक जाम होती थी लेकिन अभी ट्राफिक का काफी सेप्रेशन हो गया है जो ट्राफिक जाम लगता था नीचे कभी कभी तो कही घंटों तक ट्राफिक जाम लगता था अभी उसमें काफी राहत मिल गई है पुरा प्राब्लेम तो नहीं स्वाल होगा है लेकिन ज़्यादा ही हद तक प्राब्लेम स्वाल हो गया है दूसरा जो रास्ता है, आने का जो रास्ता है, वहाँ भी रास्ते का काम चल रहा है, और ब्रीज के उपर से, तो फिल फुटल प्राब्लेम सौल हो जाएगा. मंबई गुजरात हाइवे पर ऐसे बहुत सारे बिजेस है, तो निचे की जो क्रॉसिंग है, उसका बिलिट कुल डिश्टरबंस नहीं होता है, लोकल परसंस को ये तकलिप नहीं होती है, जो लॉंग जर्नी वाले जो वेहिकल्स के, आज थोड़ा फोगी वातावरण है, दुआ दुआ लगता है सब, ऐसे तो लगपक नौ बज गये है, लेकिन जादा पादल होने के कारण, अंधिरा अंधिरा सा लग राया है, यहाँ से अभी हमी गुद्रात हाइवे जो है, वहाँ से लेप लेना है, मेन रोड अभी छोड़ कर हम सर्विस रोड पर इंट्री कर रहे है, यहाँ से अभी हमें लेप लेना है, अभी है लोकल विलेज है, छोटे गाव से रस्ताग जा रहा है, यहाँ सामने जो दिखाए दे रहा है, यही है महालक्ष्पी माता मंदीर, दिखिए हम दूर से ही कलश का दर्शन कर सकते है, बहुत सुन्दर मंदीर दिखरा यहाँ से, तो चलो चल दी ही महालक्ष्पी माता का दर्शन के लिए आके बढ़ते हैं, दर्शन के लिए काफी भाविक लोग आये है, बहुत सारे टूविलर से आये है, कोई लोग आटोरिच्छा से आये है, कोई लग फोर विलर से आये है, टूविलर अभी हम पार्क कर लेते हैं, साइड में थोड़ी जगह है, तो यहाँ गाड़ी पार्क करके फिर आगे निकलते हैं, दर्शन के जाते समय यहाँ बहुत सारे फूल भंडार मिलते हैं, कमल का फूल मालक्ष्पी माता को विशेश पीए है, इसलिए हमने कमल का फूल ले लिया, और यह स्टेफ्स है, आगे जाने के लिए, बीच में सेपरेटर भी लगाया है, ताकि नवरात्री में यहाँ जब भीड होती है, तो आना और जाना आसान हो जाता है, वक्त लोगों के लिए, यहाँ एक सुचना लगाई है, कि शुकरवार को यह मंदीर केवल सबेरे, साड़ी नव बजे से, शाम को चे बजे तक ही दर्शन के लिए खुला रहेगा, दर्शन के लिए आने वाले वक्त ध्यान रखे कि शुकरवार को हमें सबेरे साड़ी नव बजे से, शाम को 6 बजे तक ही दर्शन मिल सकता है लेकिन 39 दिन यह मंदिर खुला रहता है यहाँ आते ही दिखिए यह शेशनाग भगवान की बड़िया मुर्ती यहाँ दिखाई दे रही है ना तोटे ना तोटे माला ना तोटे ना तोटे माला नाम गुरु गुण गान की जग से हटकर गुरु चर्णों में गुरु चर्णों में जान की गुरु चर्णों में जान की ना तोटे ना तोटे माला ना तोटे माला ना मुगुरु गुण गान की गुरु चर्ण ही सुख के दाता गुरु चर्ण ही शर्ति पदाता गुरु चर्ण ही जगत कदारन गुरु गुद। गुरु जी गुरु जान जूँटाँ अमस्कार गुरु जी ना शिप्यरु चर्णों में गोस तल्टोल वाल भी हो त्यूल, टुर्द आप उन्ध यह नहीं... कि अच्छान बमा अच्छान कहा है लक्ष्मे नमो नमा, ओम विश्रुपी आए नमो नमा, ओम धना प्रदाए नमो नमा, ओम विश्वजनते नमो नमा यहाँ नवगरह का भी मंदीर है, नवगरह एकदम जैसे पुराना में बताया है, उस धंग से ही इनकी रचना की गई है पीच में सुर्य भगवान है, उसके एकजेंट बैक साइड में शनिदेव है, जैसे भी रचना विश्व में उवी है, वही रचना यहाँ प्रेजन की गई है प्रेजन क्यों में है, प्रेजन की आरेचा विवाली ही मुण जैसे नवगरा से जाए इनकी खित्त कांती साम्रतौन मह्वाद प्रेजन काशा मंदादौन जैसे बतातातना जैसे तरहां जैसे ड्यां भुकरिका शामंदानाशना तो पेना प्रतिमं बुधं सम्यं सम्य गुणों पेतं जों बुधं प्रणमाम्यगं ओम देवा नामचर शिनामचर यहाँ इस सेक्षन में कीचन है प्रसाथ भोजन इत्या जी की यहाँ तैयारी की जा रही है देखे कितनी लंबी चवड़ी जगह है और कापी साफ सुत्री भी है यहाँ बैटकर भक्त लोग प्रसाथ प्राप्त कर सकते है पेने की पाने की भी अलग सो विदा किये गई है बहुत ही बढ़िया जगह यहाँ बनाई गई है मंदिर की उपरी हिस्से में एजो गैलेरी बनाई गई है यहाँ से माता जी का दर्शन बिलकुल साफ साफ दिखाई देता है जय माता दी और देखिए ए विंडो से तांसा न दिखा कितना नए नरम में दुष्च दिखाई देता है चारो और हर्याली ही हर्याली पहाडों के पीच बेटे हुए है हमारी मालक्षपी माता यहाँ पोचने के लिए विरार रेल्वे स्टेशन से MSRTC की बस और शेयर आटो रिक्षा भी एविलेबल है विरार रेल्वे स्टेशन से लगबग 17 किलोमेटर यह हेदवडे विलेज है मुंबई कुजरात हाइवे पर खानेविडी काव से यह लगबग 15 किलोमेटर ही अंदर है हैपी राइडर गजनन पाटी नमस्कार ताई नमस्कार नमस्कार हम हमरे मिजी वहान द्वारा यहां पोस्ते है तो हमें यह ध्यान रखना है कि लोकल जो रईवासी है उनको हमारे वेहकल की पार्किंग की तकलिप नहों क्योंकि छोटा सा ही विलेज है और रस्ता थोड़ा सा नियारो है देखिए तो हमें पार्किंग थोड़ी सी सोच समझ कर करना है चाहिए अमारी टूइलर हो या फोर विलर हो स्थानिक रईवासियों को बिलकुल परिशानी नहीं होनी चाहिए यह है तांसा नदी तांसा रिवर के किनारी ही यह हिदीवडे गाव है देखिए कितना प्रशस्त इसका पात्र है इससे आगे यह नदी वैतरना नदी को जाके मिलती है थोड़ा सा आगे ही तांसा वैतरना इन दोनो नदियों का बड़िया संगम है देखिए नदी के किनारे से माता जी का यह मंदीर कितना भव दिव दिख रहा है जय माता दी महालक्ष्पी माता का मंदीर परिस्वर माता जी का दर्शन प्राप्ता करके मन बड़ा ही प्रसन्न हुआ समय हुआ है थोड़ा चाय नास्ता करने का एक चोटे से लोकल होटेल में हमने मिसल पाव का आनंद लिया करमा गरम चाय पिए फिर यहां से निकल पड़े हमारी घर की ओर 879 यह महाल लश्मे माता का विशेश यंत्र है दिन जह गया मेरे अम्डे हो रही जय जय कारमंदर विच आरती जय मां हिदर वारा वाली आरती जय मां काहे दे मैया तेरे आरती बनावा काहे दे मैया तेरे आरती बनावा काहे दे पावा विच बाती मंदर विच आरती जय मां सुहे चोले अबाली आरती जय मां सर्वसोने दे तेरे आरती बनावा सर्वसोने दे तेरे आरती बनावा अगर कपुर पावा आती मंदर विच आरती जय मां जय मां पिंडी बाली आरती जय मां कौन सुहागन दीवा बाले आमिर मैया कौन सुहागन दीवा दोस्तों अभी समय आने गया है लोट ने कहा महालक्ष्मी माता का मंदीर तर्शन परिसर बहुत अच्छा ही हमें दिखने को मिला है यहाँ बीड है लेकिन शांती से दर्शन हो गया है और कुछ बैसा तकलिब जैसा नहीं है तो आम अपने मंदिरों में बहुत ज़्यादा बीड होती है फोटोग्राफी वीडियोग्राफी को अलाउड नहीं करते है नेकिन यहाँ ऐसे रिस्ट्रिक्शन नहीं है नवनित पब्लिकेशन कमपनी के गेट से हम आभी आगे बढ़ रहे है गुजरात हाइवे की ओर यहाँ खानेविडी गाव में भी बढ़िया स्री राम मंदिर है बहुदी प्रशंस्त और भवे दिवी मंदिर यहाँ है यहाँ से अभी आगे हमें ब्रिज के निशे से राइट टन लेना है अभी हम तांसा नदे के उपर से ब्रिज के उपर से जा रहे है दोस्तो इस तरह महालक्ष्मी माता मंदिर हिदवडे गाव की मेरी यातरा सफल रही है मैं अभी घर पोज गया हूँ दोस्तो इह महालक्ष्मी माता का दर्शन आपको कैसा लगा कॉमेंट्स में जरूर लिखिए और लाइक, शेर, सब्सक्राइब अवश्य किजे जै माता दी